हेलो फेंड्स वेलकूम सुक्सेट्स में तरह और आज जो हमारा एकनोमिस का लेक्चर नंबर 32 रहने वाला है इसमें हम बात करेंगे डबलू ट्यो के एगरिमेंट ओन एगरिकल्चर के बारे में यानिकि जो अपका डबलू ट्यो वर्ल्ड ट्रेड ओर्गिनलजिसन है इसका जो एगरिकल्चर को लेके एगरिकल्चर की बारे में खिर्गें कि अपके ऍपर गरिकल्ट हैं जो किया आकर देखेंगे जो क्का वह क्या है इसके बास देखेंगए ज्चेर के जो फीचर्स हैं वो देखेंगे इसके बारे हम देखेंगे और जो आपका एग्रिमेंट और इसका जो क्रिटिसिजम है कि जो वर्ल्ड कंट्री है जो आपके जो फोलो करना चाहते हैं यूट्यूब पर इस्टाग्राम पर ट्विटर पर आपके जो चलिए दरीदा करते हैं आज का लेक्ट्र सबसे पहले हम देख लेखेंगे यानिकी डव्लू ट्यू के बारे में डव्लो ट्यू जो ट्रे सब्सक्राइब को आपके जो एक बारे में इसको बनाया गया था जो आपके वर्ड कंट्रीज हैं, वर्ड कंट्रीज हैं कि उनको ट्रेड को लेकर कोई भी डिस्पूट ना हो, तो उसके लिए आपका जनरल एग्रिमेंट और ट्रेड बना गया था, गैट और इसको, बाद में इसको डवलूट्यो के नाम से, 1995 में इसका नाम बदल कर दिया गया, 1995 में डवलूट्यो, यानि कि वर्ड ट्रेड ओर्गनेशन, जो इसका ओब्जेक्टिव है डवलूट्यो, वो है, जो आपका इंटरनेशनल ट्रेड रूल्स हैं, जितने भी उनको इन्फोर्स करना, इसके तार में अगर कोई किसी कंट्री के बीच में ट्रेड को लेक आपको मिलेंगे जैनेवा, स्विजर लेंड के अंदर और इसके इसके अंदर हम सेप्टेमबर 2022 की बात कर रहा हूं तो इसके इसमें 164 मेंबर है, इसमें 160 नेशन कंट्रीज हैं, इसके साथ में एक यूरोपियन यूनियन के जो यूरोपियन यूनियन है, होंग कॉंग है, मेकाओ है और टाइवान है, ये इसके अभी मेंबर है 164, तो अब हम बात करते हैं, सेमें आपे हिंदी में आपके लिए हो गया, अब बात करते हैं, अग्रिमेंट और अग्रिकल्टर, यानि कि अग्रिकल्टर को लेकर जो उपक इसका जो मेन एम है, वो है कि जो कंट्रीज है, जितने भी देश हैं, उनके इंदर जो domestic producer है, यानि कि अग्रिकल्टर सपोर्ट हैं, दिया जाता है, उसको कम करना और जो सब्सीडीज हैं, उनको कम करना, अब आप कहेंगे कि या जो अग्रिकल्टर सपोर्ट हैं, जो सब्स कंट्रीज है, यह एक विकास सिल देश है, और यह आपका एक भी एक डेवलप कंट्री है, तो क्या होगा कि जो बी कंट्री होगी, जो आपकी बी कंट्री होगी, जो उसके अंदर जो किसान है, इनको ये अधिक पैसा, सब्सीडीज के रूप में दे सकते हैं, क्योंकि इसक आपको सस्वांद में दे सकते हैं, तो जो आपकी डेवलप कंट्री है, इसके प्रोड्क्शन कोस्ट आई है, मिल थेवन यह चाहिए, तो प्ने प्रोडुट्स को बेचेंगे तो उनको प्रोडिट होगा, लेकिन इनको जाए इनको 2 रुपे की सबसेड़ी मिली है डेवलपिंग कंट्री वालों तो इनको इनको इतनी परिफ्शनस नहीं दे जाएगे क्योंकि यह महेंगे मिलेंगे और आपके जो डेवलपिंग कंट्री वाला चीज आ जाती है तो ऐसी चीजे ना हो दुनों में एक यह बैटर ट्रेड हो तो उसलिए जो यह एग्रिमेंट है जो ले के आ गया कि जो आपकी जो अपके अग्रिकलचर EU सपोर्ट है उसके एक कंट्रोल रखा जा सके हैं जो यह एग्रिमेंट और अग्रिकल्चर था यह ट्रेटी नेगुस्टिट किये गए थी जो आपका जीए डबल टीटी का जनरल एग्रिमेंट और टैरिफ एंट ट्रेड का जो उरुगवे राउन था उसके अंदर यह अधर के फोरेस्ट्री है उनको एक्सेप्शन दैया हुआ है यानि कि आपको फिशिंग होगी मक्रिपाणि होगे उसको इसका में उप्जेक्टिव है यानी कि बताई फैтесь मैंने अपको निकर बयास वाली शी जा जाती है वह रहाए घ्यमेंट किशैडिट को ये इस शिस्टम को create करना, market access को promote करना और जो farmers का livelihood है चाहिए हो developing country के अंदर रह रहा हो उनको कहीने कहीन उनका livelihood आपका improve करना यह जो agreement है agreement on agriculture इसके कुछ key features है यह सेम आपके लिए यहापे हिंदी में हो गया आप बात करते हैं जो agriculture on agreement है इसके जो main features है इसके अंदर main तीन features है एक आपका होगा आपका access of market second आपका हो गया पहला आपका access on market हो गया second आपका domestic support और third हो गया आपका export subsidy आप इन तिनों को हम एक बात देख लिते हैं जो आपका access of market है इसमें क्या हुआ कि removal of all non-tariff barriers जब हम access of market की बात करते हैं यानि कि हर एक country को हर एक country की अंदर जो मतलब जैसे अगर हम इंडिया की बात करें और आपकी US की बात करें और आपकी चाइना की बात करें तो इंडिया को US की market का access होना चाहिए और जो चाइना की market का access होना चाहिए तो ऐसी कोई भी चीजे ना हो जो इस access of market को access of market को हर्ट करें मतलब जो यह non-tariff barriers है उनको आपको हटाना है non-tariff barriers के अंदर क्या होता है जैसे आपने पता लगा कि कोई country है कोई A country है और यह कोई B country है अब B country चाहती है कि A country के अंदर अपना कोई भी चीज support करना तो इसने A country ने क्या बोला कि अगर आप 10 रुपे की कोई आपका import price है उनको minimum रखना है जो government की trading policies है उनके अंदर कहीने कहीं control होना चाहिए और आपकी licensing and other system है उनको कहीने कहीं control करने की requirement है पतलब ऐसा नहीं है कि यह country है यही इसमें export कर पाएगे या शिर्प आप जो है food grains ही आप export कर सकते हैं ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए जो आपक आपकी developing countries है यानि कि आपकी विकास्तिल देश है उनको अपने जो tariff है उनके जो tariff लगते हैं उनको 24% कम करना है आने वाले 10 साल के अंदर जो market access है वो worldwide increase करना है एंड आपका जो है यह minimum access will be required by 1995 इसके अंदर क्या है कि 1986 और 88 के अंदर आपको क्या है कि हर एक country को minimum 3% यानि कि जो उसका domestic consumption है जो कर domestic consumption होता है माने से लिए कि आम इंडिया की बात करें इंडिया के अंदर जो ग्यों की खपत है वो से 100 kg हो रही है तो उसके अंदर minimum 3% आपको market का access देना है पड़ेगा कि 3 kg आपको बार से आप एक import कर सकते हैं जो बाद में raise कर दिया गया 5% तक इसको बढ़ा दिया गय है तो यह access market के कुछ feature थे सेम जा पर आपके लिए हिंदी में type हो गया अब बात करते हैं domestic support की domestic support के अंदर क्याता है यह चीज़ इसके अंदर आ सकते हैं मतलब यह है कि अगर जैसे इंडिया है इंडिया के अंदर कोई फूड ग्रेंस है वाज लिए हम agriculture है इंडिया को अंदर अगर अपना agriculture का input बढ़ाना है लेकिन वो सिर्फ domestic यूज के लिए इसको बढ़ाना है तो तैन यह अपना पुलि पियो के और आपकेश्यवेंट के members हैं उनको commitment करने होगे कि उनको जो आपकी export subsidies हैं उनको reduce करना होगा थे आपकी दो तरहेख सब्सेडिक होते है कि आपको को करें चांटने को करें नहीं कर रहें उसमें नहीं क्या है कि अंगर एक्पोर्ट काुशन सब्सेडिडीज की बाहतातो जैसे में आफ के आपता कि आपको बतना क्ट लिपlles डिल्परक कांट्री है нитьनना नहीं उनके जो production है produce हैं उनके price कम होंगे तो वह है कि उनको अपकी जो export subsidies है उनको कम करने पर commitment करना होगा जो आपकी development country है उनको आने वाले 6 साल के अंदर अपना जो export subsidies है वो 21% volume के अंदर और 36% expenditure उसमें कम करना है लेकिन जो आपका developing country है वहीं उनके लिए समय है कि उनको दाने वाले 10 साल के अंदर 14% volume के अंदर कम करना है और 24% उनका expenditure के रूप में इसको कम करना है तो यह आपकी domestic support और आपकी export subsidies को लेकर कुछ इनके बोल सकते हैं आप rules बोल सकते हैं regulation बोल सकते हैं कुछ इसके features बोल सकते हैं अब आपके जो subsidies box है जो आपके WTO के जैसे मैं आपको बता कि त इनके बारे में देख लेते हैं जो आपका green box है green box के अंदर वे subsidies आती है जो जो trade के मतलब जो trade है trade को जो निश्पक्स trade है उसको परभावित नहीं करते हैं निश्पक्स trade जो होता है उसको परभावित नहीं करते हैं और अगर परभावित करेगी तो बहुत जारा minimum level पो उसक कि овेन YTD वून का रेका रीए कि या दिजाष्टन अपने जो फूड़ीन उनको बढ़ाने के लिए उनका पूडाने के लिए कोई रश्रिक्छ सपने कर रही है उसको को फंड ने के जैसे आपका mid-day meal scheme हो गया, यह जो ऐसी schemes हैं, तो ऐसी schemes गवर्मेंट्स ला सकते हैं, क्योंकि जो ऐसी scheme है, अगर आप माझ चलिए कि गवर्मेंट ने अंदर कोई environment को save करने के लिए, कोई जैसे हम बात करते हैं कि अगर हम नलकूफ औगर से पाने निगालते हैं, नलकूफ से वो आपकी environmental को लेके हैं, तो इसमें जो production पर कोई इसका ऐसा negative impact नहीं पढ़ने वाला है, trade पर कोई negative impact नहीं पढ़ने वाला है, लेकि जो परियावन समस्टन है, उसमें इसका बहुत जारा positive impact देखने को मिलेगा, तो इसमें government subsidy लेके आ सकती हैं, यह government क्या करती है कि कोई research कर सके, यानि कि direct subsidy इसमें government को नहीं देनी होती है, government को भी subsidy होगी आपको environmental के रूप में देनी पड़ी होगी, दे सकती है, research fund के रूप में दे सकती है, disaster management के अंतर बतमाने से लगी, कोई India का, कोई state है, बाने से लगी हम बात करें कि बिहार है, बिहार के अंदर फलर्स आ गए, फलर्स के अंदर जो किसान है, उनकी फसल परबात होगी, तो उन किसानों को assistant के रूप में ये government subsidies प्रोवाइड करा सकती है, तो इसके, जो एस प्रकाजी subsidies है, उनको रखा गया है, green box subsidies के अंदर, इनके अंदर कोई भी element नहीं है, अब जो amber box आता है, subsidies का, amber box के अंदर में क्या होगा, कि, ऐसी subsidies जो, एक country का जो product है, इसके जो subsidies जाते हैं, इसको subsidies देके, जो दूसरी country का product है, उसके product को market में आने से रोकने के लिए, में ये effect डालती है, तो उसको बोलते हैं, amber box के अंदर subsidies, वायनके, distort international trade by making product of one country cheaper, as compared to similar product of the under country, यानि मतलब जो A country है, उसका product है 10 रुपे का, जो B country है, उसका भी production cost है 10 रुपे का, लेकिन जब international market में जा रहे हैं, तो subsidies के अंदर, इसका product हो जा रहे है 8 रुपे का, और इसका हो जा रहे है 7 रुपे का, तो इन्होंने एक ट्रेड के अंदर, एक विकर्ती सकते हैं, और जो A country है 10 रुपे के अंदर आप 10 रुपे के अंदर, यानि कि पांच रुपे के अंदर है, और 10 रुपे के अंदर, इसमें कैपिं रखा गया है, और जो ऐसी subsidy हैं, जिसमें जो subsidy आते हैं, कुमकुम सी आती है, जैसे आपकी fertilizer के रुप में subsidy होगी, आपकी seeds के रुप में subsidy होगी, आपकी irrigation के रुप में subsidy होगी, या अपका MSP आनिकी minimum support price आनिकी, आप उगाओ इतने पैसे पर्त हम आपका खडी दिल लेंगे तो आपकी इतनी सबस्रीड आएगी उग आपके अपकी ऐंगे इम्म alors अब दख लेते हो कि आपके a number box की लेते हन्ग लिए in on today a couple max बुक्स के अंदर जो आपका 5% और 10% का प्रेटरिया है इसके अंदर यह capping अटा दी है लेकिन कुछ conditions लगा दी है यह condition mostly जो आगर हम blue box की बात करें तो इसके अंदर mostly वही country को consider के जाता है जो आपकी under development होती है तो वही country इनका इनका फाइदा ले सकते हैं जो आपका Norway हो गया या उनका मतलब वह compete कर पाएं international trade में तो उनको जो आपकी वही अपना प्रोडक्शन है उनके फार्मर्स जो प्रोडक्स के अंदर रखा गया है तो वह अपने फार्मर्स को subsidies दे सकते हैं without any capping यानि कि जो आप सकते हैं कि under developed country है mostly उनके लिए blue box होता है यह होता है आप आप कर और जो आपकी developing country है में लिए जो दो तरहीं country होते हैं आपकी developed country और आपकी developing country इन दोनों country है विच में हमेशा असल चलती रहती है reason क्या है कि आपकी जो आपकी developed country है वो अपने आप तो सबस्टीज देते रहेंगी लोग लेकिन तो developing country यानिकि इमर्जिंग कंट्री है अगर वो कोई आपकी ट्रेड को जो इट्रेड करते है नेगेटिव से इस प्रकारी सबस्टीज देते रहते हैं लेकिन जो WTO है WTO के द्वारा उनको भी कोई भी punishment नहीं देता है कोई पैनलाइज नहीं देता है इस कारण भी इसका criticism होता है रिजन कहा है कि आपका जब वन ट्रेड ओर्गानिस है इनके अंतर इंदर इंप्लूएंस है इनको फंडिंग हो गए आती है वो मोचली developed country से आती है तो इस वेसे इनका influence होने की कारण जो आपकी developed country है वो इसका एक तरह से फायदा उठाने की करते हैं जो पुलिसी बनाती है अपने फार्मर्स अपने किसानों को support करने के लिए और एक इंडिया और चाइना की joint reports है उसके अंदर ये भी देखने को मिला है कि जो यूएस और कनेड़ा और EU यान यान की यूज यू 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 यूह भी यह सब करते हैं कि इसमताइब्सरी एक्का ऐस अप्रॉर्चर निट्स के अनदर उसमें कि क्थरी निघ्वू यू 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 डियू अप्किन दलो पर यूडिय्क ऑंदर यूज परैटरि यू जो इंड़ता है लेकिन झाते हो भी मतंद नहीं कर सकती क्योंकि उसके उपर जो डवल्लोडिएव Songs that होते हैं तो उसक् долларов से क्या होते हैं होते हैं उनको कई बार उनके पास में काप्डल नहीं होती है या उनके बहुंके बार काप्डल ओक्रन के लिए उनको अपने designers say करने के लिए जो आपको फंड की रिक्वार्मेंट्स होती है क्योंकि आपके डबलुट्यों उपर इक तरह से निगरानी करने के लिए बैठा हुआ है और इस करण से जो उनका जो प्रोडुशर है उनका प्रोडुक्शन है वह नेगेटिवली इफेक्ट भी होता है तो यह और अगर आपको इसकी पीडीए थ हैं तो आप टेलेग्राम से जो ले सकते हूं है अगर आप को पीडीए का लिंक भी आपको इसक्रिक्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएं गो हें डाइनका फिर्फ रैव रिक आहटेशनवयूल कर शक्ते हैं दोनका अ assist Wei चलिग आगा तो आ